नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हिंदी Knowledge show में। तो दोस्तों, चीन ने एक बार फिर से बहुत बड़ा दुस्साहस किया है और ये चीन की बहुत बड़ी गलती भी साबित हो सकती है, क्योंकि चीन ने दोबारा फिर से गलवान टू करने की कोशिश करी है। चीन ने अपने करीबन 500 सैनिकों को भारतीय सीमा के अंदर घुसाया और वहाँ पर एक तरीके से टेंट बनाने की कोशिश की, लेकिन भारतीय सेना के एहतियात और अलर्ट के चलते भारत के सैनिकों ने चीनी सैनिकों को बुरी तरीके से खदेड़ कर वापस भगा दिया है। लेकिन लद्दाख में स्थिति अब भी तनावपूर्ण बनी हुई है, क्योंकि जो भारतीय सेना है उसने जो लद्दाख और श्रीनगर को जोड़ने वाला हाईवे है उसे फिलहाल बंद करवा दिया सिविलियन पर्पस के लिए और सिर्फ सेना के यूज के लिए उसे रख दिया गया है, क्योंकि भारतीय सेना जानती है कि ये चीन का एक पैटर्न होता है। चीन कभी भी ऐसे नहीं एक मतलब कि एक जगह उसने घुसपैठ की और फिर भारत ने पीछे हटा दिया तो वो चुपचाप बैठ जाएगा। जब वो करता है तो पाँच सात दिन लगातार ये करता है, जैसे कि उसने अभी किया। ये उनतीस से तीस तारीख के बीच में ये एक तरीके से भारत के अंदर घुसपैठ करने की कोशिशें करी गई हैं। लेकिन अब भारत मिलिट्री ऑप्शन पर पूरी तरीके से विचार कर सकता है। क्यों? दरअसल जब भारत और चीन के बीच गलवान घाटी की हिंसा हुई, इसके दो महीने बाद लगातार बातचीत चल रही थी, लेकिन जब कुछ समाधान नहीं निकल रहा था तो भारत के जो सीडीएस है जनरल बिपिन रावत, उन्होंने साफ कहा था कि अगर चीन बाज नहीं आता है अपनी हरकतों से और जो कुछ मतलब कि भारत की ज़मीन से नहीं हटता है तो फिर हम सैन्य जो कार्रवाई है वो हमारे टेबल पर है, हम उस पर अंजाम दे सकते हैं, ये पूरा प्लान हमारी टेबल पर है। लेकिन उसके बाद सबको लग रहा था कि चीन इस धमकी के बाद पीछे हट जाएगा, लेकिन चीन ने फिर से बहुत बड़ा दुस्साहस किया है। 500 सैनिक, जी हाँ, ये बहुत बड़ी संख्या है। ये सैनिक भारत की सीमा में घुसकर वहां पर टेंट बनाने की कोशिशें कर रहे थे। हालांकि इसे तो नाकाम कर दिया गया है, लेकिन अब खबर यह है कि चीन को सबक सिखाना अब भारतीय सेना के लिए बहुत जरूरी है और सरकार के अंदर खाने भी बात चल रही है कि चीन को जब तक एक सख्त और सैन्य कार्रवाई वाला जवाब नहीं दिया जाएगा, चीन ऐसे ही कारनामे करता रहेगा। हालांकि ऐसा नहीं है कि भारत भी बिल्कुल चुपचाप बैठा हुआ है। भारत ने इन सैनिकों को तो खदेड़ दिया ही है, दूसरी तरफ भारत ने चीन पर दोहरा प्रेशर बनाने के लिए दक्षिण चीन सागर में भारतीय नौसेना को भेज दिया है। भारतीय नौसेना ने अपने अग्रिम मोर्चे के एक शिप को भेजा है। जी हाँ, ये भारतीय नौसेना का अग्रिम श्रेणी का शिप था, इसे कहा जा रहा है कि एक डिस्ट्रॉयर हो सकता है जो भेजा गया है और इसे बहुत ही खुफिया तरीके से चुपचाप तरीके से तैनात कर दिया गया है। और हाँ, ये शायद इसी मौके के लिए था कि जब भी चीन घुसपैठ करेगा तो भारत इस विध्वंसक के जरिए यानी कि डिस्ट्रॉयर के जरिए चीन पर एक तरीके से बड़ा प्रेशर बना सकता है, क्योंकि दक्षिण चीन सागर को चीन की एक बहुत बड़ी कमजोरी भी माना जाता है और इसी कमजोरी का इस्तेमाल अब तक अमेरिका करता आया था और अब भारत भी कर रहा है। और हो सकता है कि आने वाले समय में भारत की जो डिस्ट्रॉयर है ये भिड़ जाए किसी चीनी नौसेना के शिप से, ताकि चीन पर दोहरा प्रेशर बने कि भारत, क्योंकि भारत के पास चीन की सबसे बड़ी गर्दन है वो है स्ट्रेट ऑफ मलक्का, जहां से चीन का 45 से 50 प्रतिशत व्यापार होता है।
भारत इसे अंडमान एक तरीके से जो उसके आइलैंड पर भारत के जो नौसेना बेस है, वहाँ से बड़ी आसानी से चौक कर सकता है सिर्फ़ एक शिप के ज़रिए। जी हाँ, भारत एक शिप के ज़रिए चीन की पूरी नौसेना को ब्लॉक कर सकता है स्ट्रेट ऑफ़ मलक्का के ज़रिए। और कई बड़े एक्सपर्ट भी ये बात कह चुके हैं कि चीन पर प्रेशर बनाने का सबसे बेहतरीन तरीका है कि भारत अंडमान के ज़रिए स्ट्रेट ऑफ़ मलक्का पर प्रेशर बनाए, क्योंकि अगर भारत ने एक दो जो उनकी शिप्स होती हैं जो मतलब कि चीनी सामान लेकर जाती है, उन्हें रोका या उन्हें एक तरीके से रोक टोक करनी शुरू कर दी, तो चीन की अकल अपने आप ठिकाने आ जाएगी। यानी कि भारत को एक तरीके से चीन को डराना होगा कि हमारे हाथ में भी बहुत कुछ है। इस पर आपका क्या व्यू पॉइंट है? और जैसे ही मुझे इस पर और ज़्यादा अपडेट मिलेगा मैं आपको सूचित करता रहूँगा। आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बहुत सारी ऐसी defence, foreign policy और फाइनेंस रिलेटेड वीडियो के। Thank you much watching video.